नमस्कार दोस्तों, मैं किशन स्वागत करता हूं आपका अपने टेक्निकल सीप यूट्यूब चैनल। दोस्तों कैसे हो आप सब? दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका बैंक ऑफ बड़ौदा में अकाउंट है और आप चाह रहे हैं कि डेबिट कार्ड मैं अपना ब्लॉक करूं, यानी कि मैं आपको बता दूं कि डेबिट कार्ड लोग ब्लॉक क्यों करते हैं। जैसे कि मान लीजिए डेबिट कार्ड लॉस मतलब गुम हो गया, कोई चोरी कर लिया, तो जाहिर सी बात है आप एक्शन तुरंत लोगे, क्योंकि अगर आपको पिन वो जानता होगा तो आपके सारे खाते का पैसा निकाल लेगा। तो उस केस में आप सोचेंगे भाई जल्दी से जल्दी मैं अपना एटीएम कार्ड यानी डेबिट कार्ड को कैसे ब्लॉक करूं। तो आज के इस वीडियो में यही बताने वाला हूं मेथड ट्रिक को कैसे आप इमीडिएटली अपने डेबिट कार्ड को आप बंद करेंगे जिससे वो अगला कोई लेन देन न कर पाएगा। तो आज की वीडियो में यही टॉपिक क्लियर करने वाला हूँ। सो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा, क्योंकि जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे आपके पास उसका नोटिफिकेशन नहीं जाएगा और आप उसका लाभ नहीं उठा पाएंगे। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए देख लेते हैं हमें कैसे क्या करना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने सिस्टम पे नोट करके रखा हुआ है जो भी स्टेप्स हैं, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि मैं पहले स्टेप्स को नोट करता हूं ताकि वीडियो लॉन्ग ना हो। हर वीडियो में ये बोलता हूं, बहुत लोग कहते हैं सर वीडियो लॉन्ग हो जा रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो इसके इसलिए मैंने सारा का सारा जो हम लोग का सब्जेक्ट है, जो सोल्यूशन है, मैंने सिस्टम पर नोट करके रख लेता हूँ, ठीक है। और आप लोगों ने काफ़ी अच्छा प्यार भी हमें इस चैनल पर देते हैं, जो कि हमने मोटिवेट करता है और हमें कुछ नया बेहतर जानकारी लाकर आपको देने का उत्सुक हम लोग रहते हैं। तो आइए सबसे पहले आपको करना क्या है और ये जो हमारा डेबिट कार्ड होता है वो, वो ब्लॉक होता है या नहीं, ये मैं बता दूं। तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ये जो अगर आप डेबिट कार्ड में ये जो मेथड बता रहा हूँ, अगर इसको आप यूज करोगे तो तुरंत ही आपका डेबिट कार्ड काम करना बंद कर देगा, ठीक है। तो ये ऐसा नहीं कि डेबिट कार्ड चला गया रहेगा तभी ब्लॉक करेंगे, ऐसा नहीं है। अगर वो डेबिट कार्ड कोई लेकर गया, कहीं गुम हो गया आपका, तो आप अपने मोबाइल से ही आप उसको ब्लॉक कर पाओगे। कैसे करोगे ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए इसमें कुछ कंडीशन है। सबसे पहले आपके पास मोबाइल बैंकिंग की सुविधा होना चाहिए, मोबाइल बैंकिंग या internet banking. Bank of Baroda का BOB वर्ल्ड मोबाइल बैंकिंग आता है, उसमें आपको रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। जाहिर सी बात है बैंक ऑफ बड़ौदा ये अथॉरिटी सबको दे देती है, सबका मोबाइल बैंकिंग चालू कर देती है इमीडिएटली जब भी आप खाता खोलते हैं तो। तो अब देखिए उस केस में मैं उम्मीद करता हूं कि आपका बैंक ऑफ बड़ौदा का जो BOB वर्ल्ड मोबाइल बैंकिंग है वो चालू होगा। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको बैंक ऑफ बड़ौदा का BOB वर्ल्ड यू जो मोबाइल बैंकिंग है उसको लॉगिन करना है। ये काम डेबिट कार्ड ब्लॉक से लेकर के कोई भी काम, pin change, debit block, replacement, सारा काम आप अपने मोबाइल बैंकिंग से कर सकते हैं। कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी ब्रांच पे नहीं जाने की ज़रूरत है, क्योंकि जितने भी अच्छे अच्छे बैंक हैं सारी फैकल्टी अपने कस्टमर को घर बैठे देने की पूरी की पूरी कोशिश की जा रही है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपना मोबाइल बैंकिंग ओपन कर लेना है। मोबाइल से ही मैं बताऊंगा कि कैसे आप डेबिट कार्ड को इमीडिएटली बंद करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको बताने का कोशिश करूंगा कि सबसे पहले मोबाइल बैंकिंग को एप्लीकेशन को ओपन करिएगा। जैसे ही आप मोबाइल बैंकिंग का एप्लीकेशन ओपन करेंगे, आपके पास नीचे नेविगेशन बार में सबसे नीचे आपको मिल जाएगा एक नेविगेशन बार में कार्ड का सेक्शन, कार्ड से लिखा होगा सी ए आर डी, और उस पर डेबिट कार्ड का लोगो भी लगा होगा।
उस पर आपको क्लिक कर देना। अब जैसे ही आप कार्ड सेक्शन पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके पास पूरा का पूरा डेबिट कार्ड खुल के आ जाएगा, ठीक है। और सॉरी, डेबिट कार्ड नहीं आएगा। सबसे पहले जब कार्ड सेक्शन पे आप क्लिक करेंगे तो ऊपर ही ऑप्शन मिल जाएगा आपका view card, apply card, manage card या रिप्लेसमेंट कार्ड। आपको ऊपर वाले सेक्शन पे मिलेगा व्यू कार्ड का ऑप्शन, ठीक है। तो उस पर आपको क्लिक कर देना। व्यू कार्ड क्या है, व्यू कार्ड पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास जितने भी आपके अकाउंट से डेबिट कार्ड एक्सपायर, एक्टिव या होंगे सारे के सारे वहाँ पे खुल जाएंगे, ठीक है। एक चीज़ की सावधानियाँ रखनी है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। जब आप व्यू कार्ड पे क्लिक करेंगे तो आपके पास सारा का सारा आपका डेबिट कार्ड से लेकर क्रेडिट कार्ड तक सारा का सारा शो कर देगा, ठीक है। अब वहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान यह रखना है कि अगर आपका मान लीजिए अकाउंट दो तीन है और वहाँ पे दो तीन ठो डेबिट कार्ड शो कर रहा है, तो आपको याद रखना है कि कौन सा डेबिट कार्ड वो ले गया होगा। इतना तो सबको मालूम होगा कि जो भी डेबिट कार्ड ले गया वो सब कोई जानते हैं। तो उस केस में आपको उस डेबिट कार्ड वाले पे क्लिक कर देना। जो भी डेबिट कार्ड आप ब्लॉक करना चाहते हैं या लॉक करना चाहते हैं या पिन चेंज करना चाहते हैं उस पर आपको टैप कर देना है। अब जैसे उस पर आप क्लिक करेंगे दो ऑप्शन आपके पास शो होकर के आ जाएगा। पहला आ जाता है एक लॉक का और एक आता है ब्लॉक का, ठीक है। तो लॉक अगर करते हैं तो वह बंदा कुछ देर के लिए यूज नहीं करेगा, फिर आप उसको अनलॉक करना पड़ेगा। और अगर आप ब्लॉक करना चाहते हैं तो वो परमानेंटली आपका डेबिट कार्ड पूरी तरह से ब्लॉक हो जाएगा। अब ये आपके सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है कि आप एक्चुअली में करना क्या चाहते हैं, लॉक करना चाहते हैं या ब्लॉक करना चाहते हैं। दोनों में से कुछ भी करेंगे उस पर आपको क्लिक कर देना है, या लॉक करना चाहते हैं या ब्लॉक। तो मान लीजिए मैं मानना हूँ कि वो डेबिट कार्ड मुझे मिलेगा नहीं, अगर चोर ले गया है या गुम कहीं हुआ तो वो डेबिट कार्ड मुझे मिलने का चांस बिल्कुल नहीं है। तो उस केस में मैं ब्लॉक पे क्लिक करता हूँ। और जब मैं ब्लॉक पे क्लिक करूँगा उसके पास तुरंत हमसे एक पिन मांगेगा, यानी कि ट्रांजैक्शन पिन मांग सकता है या लॉगिन पिन मांग सकता है, जो भी हम मोबाइल बैंकिंग में यूज करते हैं। उसको यहाँ पे एंटर करने के बाद एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी डालने के बाद जब फाइनली आप सबमिट कर देंगे तो आपका जो डेबिट कार्ड आपने सेलेक्ट किया था ब्लॉक करने के लिए वो फाइनली ब्लॉक हो जाएगा, लॉक हो जाएगा। अब जो भी बंदा आपका डेबिट कार्ड ले गया होगा वो आपका डेबिट कार्ड को बिल्कुल यूज नहीं कर पाएगा और आप पूरी तरह से सुरक्षित हो जाएंगे, आपका कोई भी पैसा इधर उधर नहीं होगा। सो आज के वीडियो में दोस्तों यही मेथड, यही ट्रिक शो का आप, आप सभी के सामने शो करने वाला था। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जोर दबाइएगा, ताकि इसके रिलेटेड जो भी वीडियो मैं डालूँ आपके पास उसका नोटिफिकेशन चला जाए और आप उसका लाभ उठा सकें। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।